ऑडियो भाग दो, पुस्तक न ही ज्ञानेन सदृशम पवित्रमिह विद्यते। वही शिक्षा सार्थक जो मनुष्य को स्वावलंबी बनाए। शिक्षा की परिभाषा करते हुए विचारकों ने उसे कितने ही अर्थों में परिभाषित किया है, पर भारतीय संस्कृति की शिक्षा संबंधी मान्यताओं को थोड़े से शब्दों में सटीक अभिव्यक्ति देते हुए स्वामी विवेकानंद ने कहा है, शिक्षा का उद्देश्य मनुष्य की अंतर्निहित क्षमताओं को पूर्ण विकसित करना है। इन शब्दों में शिक्षा की जो व्याख्या हो जाती है, वह अपने आप में अनुपम और है।
अद्वितीय।
वस्तुतः शिक्षा का सही उद्देश्य और सार्थकता यही है कि परमात्मा के युवराज मनुष्य को उसकी क्षमताओं से साक्षात करा दे और उन्हें विकसित भी कर दे। सभ्यता का जो विकास अब तक हो सका है, उसमें शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका है। इसे पारिवारिक और सामाजिक उपलब्धियों के संचरण का साधन कहा गया है। अर्थात हमारे पूर्वज और पहले के समाज ने भी जो कुछ अर्जित किया, वह इस साधन द्वारा हमें प्राप्त हुआ। हम उसमें जो कुछ नया जोड़ते हैं, वह अगली पीढ़ी को दे जाएँ। मनुष्य का सभ्यता के आदिम काल से लेकर अब तक जो विकास हुआ, मनुष्य ने जो अर्जित किया है, सभ्यता ने जो विकास किया है, वह संचरित हुआ वर्तमान पीढ़ी तक। नई पीढ़ी ने उसमें नई उपलब्धियाँ जोड़कर उत्तराधिकार में दूसरी पीढ़ी को दिया तथा उनसे, उससे अगली वाली पीढ़ी को। इस प्रकार मानवीय सभ्यता में निरंतर कुछ नया जुड़ता गया और उस समस्त पूर्वाजत उत्तराधिकार में अगली पीढ़ी को मिलता रहा। बेशक इस प्रकार मनुष्य का ज्ञान भंडार काफ़ी विकसित हुआ और आज इतना विकसित हो चुका है कि किसी एक व्यक्ति को समग्र रूप में दे पाना कठिन है। कठिन इसलिए कि सभी विषयों में पूर्ण ज्ञाता कोई एक व्यक्ति नहीं हो सकता और हो भी जाए तो वह हस्तांतरित नहीं कर सकता। अतः धर्म, दर्शन, कला, साहित्य, शिल्प, विज्ञान की अनेकानेक धाराएँ बढ़ती गईं और अब इनकी संख्या इतनी अधिक हो चुकी है कि सभी लोगों के लिए सभी विषयों के नाम याद रख पाना भी कठिन है। अकेले रसायन शास्त्र की ही सौ से अधिक शाखाएँ हैं।
दुनिया भर में 500 से अधिक धर्म संप्रदाय चलते हैं। अकेले हिंदू धर्म की 30 से भी अधिक शाखाएँ हैं। कहने का अर्थ यह है कि मनुष्य जाति के पास उपलब्ध ज्ञान भंडार इतना विस्तृत है कि वह थोड़े से लोगों के हाथ में नहीं रह सकता। अतः अलग अलग विषयों के अलग अलग ज्ञाता हैं। यह कोई ज़रूरी नहीं है कि रसायन शास्त्र की किसी शाखा का प्रकांड पंडित जीव विज्ञान में किसी जंतु के जीवन क्रम को भी समझे, जो कि जीव शास्त्र का प्रारंभिक छात्र भी जानता हो। अतः शिक्षा का अर्थ सभी विषयों का पूर्ण ज्ञान तो नहीं है, पर इतना अवश्य है कि व्यक्ति समाज के अन्य सदस्यों के साथ साथ कदम मिलाकर चल सके। इसलिए सभ्यता के विकास के साथ शिक्षा व्यक्ति को अपने समाज के साथ जीना भी सिखाती है। जैसे जैसे सभ्यता का विकास होता जा रहा है वैसे वैसे शिक्षा की आवश्यकता भी अनिवार्यता में बदलती जाती है। एक समय था जब लोग बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी में चलते थे। मोटर, रेल, विमान और चंद्रयान जैसे साधन जब आज सुलभ हो गए हैं तो किसी व्यक्ति का बैलगाड़ी के युग में ही जीना आश्चर्य का विषय हो सकता है। उस समय लोग तत्कालीन आवश्यकता के अनुसार व्यवहारिक ज्ञान उपलब्ध साधनों से प्राप्त कर लेते थे। वंचित रह भी जाते तो वह कोई बुरा नहीं समझा जाता था। पर आज वैसा नहीं है। शिक्षा के अभाव में व्यक्ति अन्य लोगों और समुदायों से हटकर सीमित क्षेत्र में अधिक से अधिक घर की चार दीवारी में ही जी सकता है, क्योंकि अब तो घर से बाहर कदम रखते ही व्यक्ति में बाहरी दुनिया को समझने की क्षमता आवश्यक हो जाती है। यह क्षमता केवल शिक्षा द्वारा ही संभव है। मनुष्य के लिए शिक्षा की आवश्यकता को मानव शिशु के माध्यम से भी समझा जाता है। जन्म लेने के बाद मनुष्य का बच्चा रोने चिल्लाने लगता है, जबकि पशुओं के बच्चे अपनी खाद्य सामग्री आप ही ढूँढने लगते हैं। बच्चे को अपना आहार प्राप्त करने के लिए माँ को सहायता के लिए पुकारना पड़ता है। मानव शिशु असहाय है, जबकि पशु स्वभावतः ही जन्म लेने के बाद अपना जीवन संघर्ष आरंभ कर देता है। इसका यह अर्थ नहीं है कि मनुष्य कमज़ोर और पशु अधिक समर्थ है, वरन कारण यह है कि पशु जहाँ नैसर्गिक प्रेरणाओं से संचालित रहता है, वहाँ मनुष्य को अपनी नियति आप निर्धारित करने का अधिकार मिला है।
जन्मजात ही पशु शावक प्रकृति दत्त प्रेरणा लिए रहता है और उसी अनुसार मरण पर्यंत चलता भी है, जबकि मनुष्य का जीवन अपेक्षाकृत अधिक जटिल, गतिवान और परिवर्तनशील रहता है। उसे औरों के माध्यम से बहुत कुछ स्वतः अर्जित करना पड़ता है। प्रकृति और दूसरों का सहयोग प्राप्त करने की कला उसे जन्म से ही सिखा देती है। दूसरों की क्षमताओं और उपलब्धियों से सीखकर स्वयं को किस प्रकार विकसित किया जाए, इसका मार्ग शिक्षा ही सुझाती है। वह सहयोगापेक्षा के रूप में मनुष्य शिशु को आरंभ से ही वह कला सिखा देती है, जिसके बल पर बच्चा आगे चलकर अपनी क्षमताओं का स्वामी बन जाता है तथा योग्यताओं में उनको बदल देता है। क्षमताएँ योग्यताओं में भी तभी परिणत होती हैं जबकि तद विषयक ज्ञानार्जन किया गया हो। ज्ञान या जानकारी का एक उपाय निरीक्षण और अन्वेषण तो है, पर उससे कई गुना अधिक ज्ञान व्यक्ति दूसरों से सीखकर प्राप्त करता है। एक मशीन के पुर्जे खोलने, बिना किसी की सहायता के उन्हें समझने और उस कला में पारंगत होने के लिए कई जन्म भी लग सकते हैं और पूरा जीवन भी खप सकता है, पर योग्य व्यक्तियों की सहायता से उन्हें समझने, उनका उपयोग सीखने की चेष्टा की जाए तो व्यक्ति कुछ ही महीनों में निष्णात हो जाता है। सहयोगापेक्षा इस क्षेत्र में सर्वाधिक की और प्रत्येक व्यक्ति स्वतः बहुत कम और दूसरों से विरासत के रूप में ही अधिक ज्ञान अर्जित करता है।
काम सिद्धि होती है।